Hello friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हरे धनिया की बहुत ही सुपर टेस्टी चटनी, जो आप चीले के साथ, सैंडविच के साथ, पराठों के साथ, बहुत सारी चीज़ों के साथ खा सकते हो। तो चलिए जल्दी से ये रेसिपी देख लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है हरा धनिया, एक एक मुट्ठी हरा धनिया लिया है, जिसकी मैंने ये स्टेम्स नहीं काटी हैं। हरे धनिया की स्टेम्स को कभी भी वेस्ट नहीं करना चाहिए, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है चटनी में। और इनफैक्ट अगर आप सब्ज़ी या दाल में भी डालते हैं तो स्टेम्स मत वेस्ट करा करिए। इसके साथ मैंने लिया है थोड़ा सा पुदीना। पुदीने का फ्लेवर इस चटनी में बहुत ही अच्छा आता है। और मैंने फिर ली है दो हरी मिर्च, उसको मैंने आधा आधा कट कर लिया है। फिर मैंने इसमें डाला है एक चम्मच जीरा और मैंने इसमें डाला है हींग। हींग आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा जैसे आपको पसंद है। फिर मैंने उसमें डाला है एक चम्मच भर के सूखा धनिया का पाउडर। फिर मैंने उसमें डाला है नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं नमक। अब मैं इसको पीस लूँगी, एक फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी इसका। तो उसके लिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है, बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा वरना ये चटनी बहुत ही ज़्यादा वाटरी हो जाएगी। तो अब मैं ढक्कन लगा के इसको एक फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी हरे धनिया की चटनी को। तो आपको इसको इतना पीसना है कि ये एकदम एक स्मूथ पेस्ट जैसा बन जाए, देखिए। और उसका कलर आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर आया है। अब हम इसमें अपने बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे और उसको फिर एक बार और ब्लेंड करेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी खटाई और उसके साथ मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच भर के दही और नींबू का रस। इस चटनी खट्टी और तीखी बनती है तो इसमें खटाई और नींबू का रस थोड़ा अच्छा क्वांटिटी में जाता है और तभी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अगर आप इस चटनी को और भी ज़्यादा तीखा करना चाहते हैं तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी इसमें बढ़ा दीजिए। तो देखिए मैंने आधे नींबू का रस कम से कम इसमें डाला है और एक पूरा चम्मच भर के अमचूर पाउडर भी डाला था, जिससे उसमें अच्छी खटास आए। अब मैं मैंने इसको फिर से पीस लिया है और अब आप देख सकते हैं दही की वजह से चटनी का टेक्सचर कितना अच्छा हो गया है और उसका कलर भी एकदम लाइट ग्रीन हो गया है। और ये हो गई है हमारी हरे धनिया की यमी सी चटनी तैयार। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और भी ऐसी सिंपल सी रेसिपीज़ देखने के लिए, और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। Thank you.